अकबर का शासनकाल। अकबर का शासनकाल पंद्रह सौ छप्पन से लेकर के सोलह सौ पाँच ईस्वी तक था। अकबर का जन्म अमरकोट के राणा वीरसाल के महल में पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस को हुआ था। अकबर का जन्म अमरकोट में हुआ था, जो सिंध के थार जिला में पड़ता था। अमरकोट में वीरसाल के महल में हुआ था पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस को। अकबर की माता का नाम हमीदा बाना बेगम था, हमीदा बानो बेगम। ये हुमायूं के भाई हिंदाल के सिया गुरु मीर बाबा दोस्त की पुत्री थी। हुमायूं की मृत्यु के समय अकबर कालानौर यानी पंजाब में कालानौर में था। हुमायूं की मृत्यु के समय अकबर कालानौर पंजाब में था। अकबर के संरक्षक बैरम खां ने 10 फरवरी पंद्रह में ईंटों का एक सिंहासन बनवा करके उसे बादशाह घोषित कर दिया। दिल्ली में 11 फरवरी को अकबर के सम्राट बनने की सूचना दी गई। कलानौर में मात्र तेरह साल चार महीने की उम्र में अकबर को मुगल वंश का ताज पहना दिया गया। बैरम खां को मुगल बादशाह का वजीर बनाकर उसको खान ए खाना का खिताब दिया गया। मुगल में जो है बैरम खां को बादशाह का वजीर बनाया गया और उसको खान ए खाना का खिताब दिया गया। हेमू एक हिंदू शासक था जिसने अपना जीवन इस्लाम शाह के अधीन एक बाजार अधीक्षक के रूप में आरंभ किया था, लेकिन आदिल शाह की सेवा में उसने महत्वपूर्ण प्रतिष्ठा प्राप्त कर ली थी। वह 22 युद्ध कर चुका था तथा उनमें से किसी भी युद्ध में उसे पराजय नहीं मिला, सभी युद्ध को जीत गया था। आदिल शाह ने हेमू को विक्रमादित्य का खिताब देकर अपना वजीर नियुक्त कर लिया था। आदिल शाह ने हेमू को विक्रमादित्य का खिताब दिया और अपना वजीर बना लिया। हेमू ने आगरा पर अधिकार कर लिया और पचास हजार घुड़सवारों, पाँच सौ हाथियों और एक दस्ता तोपखाने के साथ दिल्ली की ओर बढ़ा। एक भीषण युद्ध में हेमू ने दिल्ली के निकट मुगलों को पराजित कर दिया और नगर पर अधिकार कर लिया। मुगल और हेमू के नेतृत्व में अफगान सेना के मध्य पानीपत के मैदान में 5 नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में युद्ध हुआ था। युद्ध का रुख हेमू के पक्ष में था। ये पानीपत का दूसरा युद्ध था, 5 नवंबर पंद्रह सौ छप्पन मुगल और हेमू के बीच में हुआ था। युद्ध का रुख हेमू के पक्ष में था, लेकिन अचानक एक तीर हेमू के आंख में आकर के लगा और वह मूर्छित हो गया। फिर नेतृत्वविहीन अफगान सेना पराजय हो गई। हेमू को बंदी बना करके उसकी हत्या कर दिया गया।
अकबर जो था वो बैरम खां के संरक्षण में था। अकबर बैरम खां के संरक्षण में लगभग पंद्रह सौ छप्पन से 1560 ईस्वी तक रहा था। अकबर के समकालीन विश्व के अन्य शासक थे। अकबर के समकालीन थी महारानी एलिजाबेथ जो इंग्लैंड में थी। फ्रांस के सम्राट हेनरी चतुर्थ ये भी अकबर के समकालीन थे। महारानी एलिजाबेथ अकबर के समकालीन थी इंग्लैंड में। सम्राट हेनरी चतुर्थ फ्रांस में अकबर के समकालीन थे। शाह अब्बास ईरान में था अकबर के समकालीन। शाह अब्बास ईरान में अकबर के समकालीन थे। और जर इवान बेसिलिएविच ये रूस में थे अकबर के समकालीन। जर इवान बेसिलिएविच, इनको इवान दी टेरिबल भी कहा जाता है। अब बैरम खां की संरक्षण में अकबर पंद्रह सौ छप्पन से 1560 ईस्वी तक रहा। बैरम खां लगभग चार वर्षों तक साम्राज्य का सूत्रधार बना रहा। सर्वोच्च सत्ता का उपयोग करते हुए बैरम खां ने बहुत से शक्तिशाली व्यक्तियों को अप्रसन्न कर दिया था। छोटी छोटी बातों पर अकबर के साथ उसका मतभेद हो जाता था, जिससे अकबर को लगने लगा कि राजकाज को किसी अन्य के हाथों में अधिक दिन तक नहीं देना चाहिए। अकबर ने बड़े चतुराई के साथ काम लिया। शिकार के बहाने वह आगरा से रवाना हो गया और दिल्ली पहुँचा। दिल्ली से एक फरमान जारी कर उसने बैरम खां को वजीर के पद से बर्खास्त कर दिया। अकबर ने उसके सामने दरबार में या बाहर कहीं भी साम्राज्य की सेवा करने अथवा हज के लिए मक्का जाने का विकल्प रखा। बैरम खां ने दूसरे विकल्प को चुना, लेकिन जब वह मक्का जा रहा था तो अभी अहमदाबाद के निकट पाटन में पाटन में मुबारक खां नामक एक अफगान ने उसकी हत्या कर दी थी। अकबर ने बैरम खां की विधवा से विवाह कर लिया था। साम्राज्य का प्रारंभिक विस्तार अकबर के काल में। इस काल में जो सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र जीते गए थे वे थे मालवा, गंटा कंटा, कंटका और अजमेर। उस समय मालवा का शासक बाज बहादुर था। उसके विभिन्न गुणों में उसकी संगीत प्रवीणता और काव्य पटुता भी शामिल थी। इन दोनों कलाओं के समान रूप से निष्णात और अपनी सुंदरता के लिए प्रसिद्ध रूपमती के साथ बाज बहादुर की प्रेम कथा लोकविद है। बाज बहादुर के साथ रूपमती का प्रेम कथा ये बहुत प्रचलित है। बाद बाज बहादुर और रूपमती की समाधि उज्जैन में है। बाज बहादुर और रूपमती की समाधि उज्जैन में है। उसके शासनकाल में मांडू संगीत का एक केंद्र था। मालवा पर किए गए आक्रमण का नेतृत्व अकबर को पालने वाली उसकी माता माहम अनघा माहम अनघा के बेटे आदम खां ने किया था। मालवा पर किए गए आक्रमण का नेतृत्व अकबर को पालने वाली उसकी माता माहम अनगा के बेटे आदम खां ने किया था। इस युद्ध में बाज बहादुर पराजित हुआ तथा लूट के धन पर मुगलों ने अपना अधिकार कर लिया था।
अकबर का विजय, गोंडवाना विजय, चित्तौड़ विजय, कालिंजर विजय, आमेर विजय, मारवाड़ विजय, हल्दी घाटी का युद्ध, असीरगढ़ का युद्ध। गोंडवाना विजय, चित्तौड़ विजय, कालिंजर विजय, आमेर से संधि, मारवाड़ विजय, हल्दी घाटी का युद्ध और असीरगढ़ का युद्ध। आदम का और मालवा में प्रतिक्रिया हुई तथा बाज बहादुर ने अपना खोया हुआ राज्य वापस पाने में सफलता प्राप्त कर ली। बैरम खां का विद्रोह समाप्त होने के पश्चात अकबर ने मालवा के <coughs> विरुद्ध दूसरी बार सेना भेजी। परिणामस्वरूप वह हार गया और उसे मालवा छोड़कर जाना पड़ा। कुछ समय पश्चात वह अकबर के दरबार में पहुँचा, जहाँ बादशाह ने उसे मनसबदार बना लिया था। कुछ समय बाद बादशाह उसको मनसबदार बना लिया था। लगभग उसी समय मुगल सेना ने गढ़ कटंगा राज्य पर आक्रमण किया। गढ़ कटंगा राज्य, इस राज्य में नर्मदा घाटी और आधुनिक मध्य प्रदेश का उत्तरी भाग शामिल था। इन दोनों प्रदेशों को एक करने का श्रेय अमनदास को था, अमनदास को, जिसका जीवन काल पंद्रहवीं सदी के उत्तरार्ध में पड़ता है। अमनदास ने रायसेन को जीतने में गुजरात के बहादुर शाह की मदद की थी, जिसने उसे संग्राम शाह का खिताब दिया था। गढ़ कटंगा राज्य में गोंड और राजपूत सरदारों ने के अनेक छोटे छोटे क्षेत्र शामिल थे। गढ़ कटंगा राज्य में गोंड और राजपूत सरदार के सरदार के अनेक छोटे छोटे क्षेत्र थे। संग्राम शाह ने महोबा के प्रसिद्ध चंदेल राजघराने की एक राजकुमारी से अपने पुत्र का विवाह कर अपनी स्थिति को सुदृढ़ कर ली। उसकी पत्नी इतिहास प्रसिद्ध रानी दुर्गावती थी, जो धनुष बाण और बंदूक दोनों को चलाने में निपुण थी। उसने पड़ोसी राज्य से कई सफल युद्ध किए थे। इन पड़ोसियों से में एक बाज बहादुर भी था। रानी की बेशुमार दौलत और अतुलित सौंदर्य की कहानी सुनकर इलाहाबाद के सूबेदार आसफ खां का लोभ जाग उठा। फिर वह बुंदेलखंड की ओर दस हजार घुड़सवार लेकर बढ़ा। रानी दुर्गावती ने आसफ खां की सेना से संघर्ष किया। घायल हो जाने के बाद भी वह बहादुरी से लड़ती रही। फिर उसने स्वयं को ही छोड़ा घोंपकर अपने प्राण त्याग दिए। अकबर ने राजस्थान के अधिकतर क्षेत्रों पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया। बंगाल व गुजरात को भी जीत लिया। राजपूत राज्यों की विजय के दौरान उसका एक महत्वपूर्ण कदम चित्तौड़ पर किया गया आक्रमण था। छह महीने के घेराबंदी के बाद चित्तौड़ पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में पराजित हो गया। अपने सरदारों के सुझाव पर किले को प्रसिद्ध योद्धा किले को प्रसिद्ध योद्धा जयमल और फत्ता के जिम्मे छोड़कर राणा उदय सिंह पहाड़ी में चले गए। जब मुगलों ने किले में प्रवेश किया तो बड़ी संख्या में किसान और राजपूत योद्धा की हत्या कर दी गई। जयमल और फत्ता ने बड़ी बहादुरी के साथ मुगलों का सामना किया और बाद में पराजित होकर वीरगति को प्राप्त हुए। सूरवीर जयमल और फत्ता के सम्मान में अकबर ने आगरे के किले के मुख्य द्वार पर हाथी पर सवार इन दोनों की पत्थर की मूर्तियाँ स्थापित करने का आदेश दिया।
चित्तौड़ के पतन के बाद रणथंभौर को जीता गया, जो राजस्थान के सबसे शक्तिशाली दुर्ग के रूप में प्रसिद्ध था। पंद्रह में अकबर ने अजमेर के रास्ते अहमदाबाद पर चढ़ाई की। अहमदाबाद ने बिना युद्ध किए आत्मसमर्पण किया। इसी विजय की याद में ही फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाज़ा का निर्माण कराया गया था। पंद्रह में अकबर ने अजमेर के रास्ते अहमदाबाद पर चढ़ाई की। अहमदाबाद ने बिना युद्ध लड़े आत्मसमर्पण कर दिया और इसी विजय के याद में अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाज़ा का निर्माण करवाया था। कैम्बे में अकबर ने प्रथम बार समुद्र देखा, कैम्बे में, और एक नाव पर सवार होकर उसकी लहरों का आनंद लिया। पुर्तगाली व्यापारियों की एक मंडली ने भी वहाँ आकर पहली बार उससे मुलाकात की। इस समय तक पुर्तगालियों ने भारतीय समुद्रों पर अपना वर्चस्व स्थापित कर लिया था और वे भारत में एक साम्राज्य की स्थापना की योजना बना रहे थे। अकबर का प्रशासन। गुजरात विजय के समय अकबर को साम्राज्य की प्रशासनिक समस्याओं की ओर ध्यान देने का अवसर मिला। गुजरात से लौटने के बाद पंद्रह में अकबर ने भू राजस्व व्यवस्था की ओर व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना शुरू किया। पूरे उत्तर भारत में करोड़ी नाम से जाने जाने वाली अमले भर्ती किए गए। उनमें से प्रत्येक को एक करोड़ दाम, यानी ढाई लाख रुपए, वसूल करने की ज़िम्मेदारी सौंपी गई। अकबर ने एक नई प्रणाली शुरू की पंद्रह सौ अस्सी में, जिसको दहसाला कहते हैं। अकबर ने 1580 में दहसाला प्रणाली शुरू की। इस प्रणाली के अंतर्गत पिछले दस साल के दौरान अगले अलग अलग फ़सलों की औसत उपजों और उनकी औसत कीमत का हिसाब लगाया गया। औसत उपज का एक तिहाई भाग राज्य का हिस्सा तय किया गया, लेकिन राजस्व की मांग नगद की शक्ल में सामने रखी गई। यह काम पिछले दस सालों की औसत कीमतों की अनुसूची के आधार पर उपज में राज्य के हिस्से को नगद में तब्दील कर किया गया। राज्य के हिस्से में पड़ने वाली एक बीघा ज़मीन की उपज मन में बताई गई, लेकिन औसत कीमतों के आधार पर राज्य का हिस्सा प्रति बीघा रुपए में तय किया गया। किसान को न केवल स्थानीय उपज के आधार पर, बल्कि स्थानीय मूल्यों के आधार पर राजस्व अदा करना पड़ता था। इस प्रणाली के कई लाभ थे। जिस समय लोहे की कड़ियों से जुड़े बांसों से बोए गए रकबे को नापा जाता था, उसी समय किसान और राज्य दोनों को मालूम हो जाता था कि राजस्व कितना होगा। यदि सूखे, बाढ़ आदि के कारण फ़सल नष्ट हो जाती थी तो किसान को भू राजस्व में छूट दी जाती थी। पैमाइश की इस प्रणाली और इस पर आधारित राजस्व निर्धारण को जब्ती कहा जाता था। दहसाला प्रणाली जब्ती प्रणाली का और भी सुधारा हुआ रूप था। सबसे सामान्य एवं संभवतः सबसे पुरानी प्रणाली का नाम बटाई या गल्ला बख्शी था। इस प्रणाली में उपज निर्धारित अनुपात में किसानों और राज्य के बीच बांट दी जाती थी। कपास, तिलहन, गन्ना जैसी फ़सलों के मामले में राज्य आमतौर पर नगद अदायगी चाहता था, इसलिए इनको नगदी फ़सल कहा जाता था। कपास, तिलहन और गन्ना को नगदी फ़सल कहा जाता था, क्योंकि इन फ़सलों के मामले में राज्य नगद अदायगी चाहता था। अकबर के अधीन व्यापक रूप से प्रचलित एक तीसरा प्रणाली का नाम था नसक। नसक भू राजस्व तय करने में कृषि भूमि की उर्वरता का ध्यान रखा जाता था। जिस भूमि पर लगभग प्रत्येक वर्ष खेती की जाती थी उसको पोलज कहा जाता था। जिस भूमि पर प्रत्येक वर्ष खेती की जाती थी उसको पोलज कहा जाता था। जब उससे उसमें खेती नहीं की जाती तो उसको परती कहते थे। जब परती ज़मीन में खेती की जाती थी तब उस पर पूरा राजस्व पोलज देना पड़ता था। वैसी ज़मीन जो लगातार दो तीन साल परती रहती थी उसको चाचर कहा जाता था और इससे ज़्यादा समय तक परती रहने वाले भूमि को बंजर कहा जाता था। इसके अतिरिक्त भूमि को उत्तम, मध्यम और निम्न कोटि में बांटा गया था। राज्य का दावा एक तिहाई उपज पर होता था। राज्य एक तिहाई उपज पर दावा करता था। माप तौल के पैमाने अकबर के सिंहासन रूढ़ होने से पूर्व उत्तर में नाप के लिए सिकंदरी गज, जो कि उनचालीस अंगुल या बत्तीस इंच का था, वही प्रचलित था। किंतु अकबर के काल में उसका स्थान इलाही गज ने ले लिया। अकबर के पहले था सिकंदरी गज, लेकिन उसके बाद इलाही गज ने ले लिया। इसमें इकतालीस अंगुल या तैंतीस इंच होता था। आईने दहसाला प्रणाली को दक्षिण भारत में शाहजहां के शासनकाल में मुर्शिद कुली खां ने लागू किया था। आईने दहसाला प्रणाली को दक्षिण भारत में शाहजहां के शासनकाल में मुर्शिद कुली खां ने लागू किया था। दहसाला प्रणाली दहसाला बंदोबस्त नहीं थी और न वह अस्थायी बंदोबस्त थी। दहसाला प्रणाली दहसाला बंदोबस्त नहीं थी और न ही अस्थायी बंदोबस्त थी। राज्य को राज्य को उसमें परिवर्तन करने का अधिकार था। जब्ती प्रणाली का संबंध राजा टोडरमल से जोड़ा जाता है। कभी कभी उसे टोडरमली व्यवस्था भी कहते हैं। जब्ती प्रणाली को टोडरमल से जोड़ा जाता है और इसको टोडरमली व्यवस्था भी कहा जाता है। टोडरमल एक मेधावी राजस्व अधिकारी था, जिसने कुछ समय तक शेर शाह के अधीन काम किया था। मुगल काल में किसानों का उल्लेख मिलता है। तीन प्रकार के किसानों का उल्लेख मुगल काल में मिलता है। मुगल काल में तीन प्रकार के किसानों का उल्लेख मिलता है। पहला पाही कास्त, उसके बाद खुद कास्त और तीसरा मुजारे। पाही कास्त, खुद कास्त, मुजारे, तीन प्रकार के किसान, पाही कास्त, खुद कास्त और मुजारे। पाही कास्त अपनी जमीन पर खेती करने हेतु दूसरे गाँव में जाने वाले किसान। खुद कास्त स्वयं अपनी जमीन पर खेती करने वाले किसान और जमीन भी उसी गाँव में।
मुजारे मालिकों की जमीन या खुद काश्त किसान की जमीन पर खेती करने वाले किसान। मनसबदारी पद्धति और सेना। अकबर की मनसबदारी पद्धति के अधीन प्रत्येक अधिकारी को एक दर्जा या मनसब दिया जाता था। सबसे निचला दर्जा दस का था, सबसे ऊपर दर्जा पाँच सौ का था, जो सरदार या अमीर के वर्ग के लिए था। अकबर का अंतिम शासनकाल में पाँच हजारी मनसब को बढ़ाकर सात हजारी बना दिया गया तथा मिर्जा अजीज कोका तथा राजा मानसिंह इन दो सरदार को इस उच्चतम मनसब से सम्मानित किया गया। ये दर्जे सामान्य रूप से दो भागों में विभक्त हुआ करते थे, जात और सवार। जात का अर्थ था व्यक्तिगत, अर्थात इससे व्यक्ति का व्यक्तिगत दर्जा निर्धारित होता था, वेतन तय होता था। सवार दर्जा सूचित करता था, सवार दर्जा सूचित करता था कि उससे कितना सवार रखना अपेक्षित था। सिपाहियों की एक विवरणिका यानी चेहरा रखी जाती थी तथा उसके घोड़े को शाही निशान से दाग दिया जाता था, जिसको दाग प्रणाली कहते थे। मनसबदारी प्रथा का मूल चंगेज खां की व्यवस्था में देखा जा सकता है, जिसने अपनी सेना का संगठन दशमलव प्रणाली के आधार पर किया था। अकबर ने इसका आरंभ अपने शासनकाल के उन्नीसवें वर्ष यानी पंद्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में किया। उस समय किया था जब अपनी भू राजस्व व्यवस्था में सुधार किया तथा जात और सवार नामक प्रणाली शुरू की। 500 जात से नीचे के दर्जे वाले लोग मनसबदार, 500 से लेकर 2500 तक की जात वाले लोग अमीर और 2500 से ऊपर की जात वाले लोग अमीर ए उम्दा या उम्दा ए अजाम कहलाते थे। मनसबदार से यह आशा की जाती थी कि वे अप, अपने वेतन में से वह निर्धारित संख्या में रखे जाने वाले घोड़े, हाथियों और भारवाही पशु यानी कि ऊंट, खच्चर गाड़ी पर होने वाला व्यय भी पूरा करेंगे। पाँच हजारी मनसब को तीन सौ चालीस घोड़े, सौ हाथी, चार सौ ऊँट, सौ खच्चर और एक सौ साठ गाड़ियाँ रखनी पड़ती थी। मनसबदारों को अच्छे वेतन दिए जाते थे। पाँच हजारी मनसबदार को मासिक तीस हजार रुपये, तीन हजारी को सत्रह हजार रुपये और एक हजारी को बेरासी सौ रुपये दिए जाते थे। स्थानीय सरकार का संगठन। स्थानीय शासन के संगठन में अकबर ने कोई परिवर्तन नहीं किया। परगने और सरकारें पूर्ववत अस्थायी रहीं। सरकार के मुख्य अधिकारी फौजदार या अमल गुजार होते थे। फौजदार शांति व्यवस्था के लिए जिम्मेदार होता था तथा अमल गुजार का काम भू राजस्व निर्धारित करना एवं उसे वसूल करना होता था। साम्राज्य के प्रदेश जागीर, खालिसा और इनाम में बटे थे।
खालिसा गाँव को आय सीधे शाही खजाना से दी जाती थी। इनाम भूमि वह होती थी जो विद्वान और धर्मत्वज्ञों को आवंटित की जाती थी। अमल गुजारों से सामान्य तौर पर सभी प्रकार की जोतों पर निगरानी रखने की आशा की जाती थी। उसकी केंद्रीय शासन प्रणाली दिल्ली सल्तनत के काल में विकसित शासन संरचना पर आधारित थी। सैनिक विभाग का प्रधान मीर बख्शी कहलाता था। सरदारों के संगठन का प्रधान दीवान नहीं बल्कि मीर बख्शी माना जाता था। सैनिक विभाग का प्रधान मीर बख्शी कहलाता था और सरदार के संगठन का प्रधान दीवान नहीं बल्कि मीर बख्शी ही माना जाता था। साम्राज्य की खुफिया और सूचना सूचना एजेंसी का प्रधान मीर बख्शी होता था। खुफिया अधिकारी बरीद और सूचना अधिकारी वाक्या नवीस कहलाते थे। ये साम्राज्य के सभी हिस्से में तैनात किए जाते थे। दीवान और मीर बख्शी लगभग एक दूसरे के समकक्ष होते थे और एक दूसरे पर अंकुश रखने का काम करते थे। पदाधिकारी मीर समा मीर समा सम्राट की गृहस्थी का प्रबंध करने वाला प्रधान अधिकारी था। मीर समा जो पदाधिकारी होता था, वह सम्राट की गृहस्थी का प्रबंध करने वाला प्रधान अधिकारी होता था। यह हरम की जरूरतों की सभी सामग्री को इकट्ठा करता और व्यवस्था करता। अत्यधिक वस्तु सामान शाही कार्यालय की देख रेख में बनाई जाती थी, जिनको कारखाना कहा जाता था। राज दरबार में शिष्टाचार का पालन, शाही अंगरक्षकों का नियंत्रक आदि इसी अधिकारी की देखरेख में हुआ करता था। न्याय विभाग का प्रधान था आला काजी। न्याय प्रधान का विभाग आला काजी होता था। यह दीवान और फौजदारी दोनों तरह के मुकदमे सुनता था। इसकी सहायता के लिए मुफ्ती होता था, मुफ्ती। 1580 में अकबर ने अपने साम्राज्य को बारह सूबे में बांट दिया। बारह सूबा था बंगाल, बिहार, इलाहाबाद, अवध, आगरा, दिल्ली, लाहौर, मुल्तान, काबुल, अजमेर, मालवा और गुजरात। प्रत्येक सूबे में एक एक सूबेदार, दीवान, बख्शी, सदर काजी और वाक्या नवीस नियुक्त किए गए। अकबर का राजपूतों से संबंध। अकबर के सिंहासन पर बैठते ही आमेर का कछवाहा वंशीय शासक भारमल उसके दरबार में आया। भारमल ने व्यक्तिगत रूप से अकबर से मिलकर उसके प्रति सम्मान प्रकट किया और अपने छोटी पुत्री हरखा बाई, जो जोधाबाई के नाम से जानी जाती है, उसका विवाह अकबर से करके उसके साथ संधि स्थापित की। अकबर की राजपूत नीति के साथ उसकी धार्मिक सहिष्णुता की नीति का सुखद संयोग था। पंद्रह ईस्वी में उसने जजिया कर समाप्त कर दिया। पंद्रह में अकबर ने तीर्थंकर अकबर ने तीर्थकर इससे पहले समाप्त कर दिया था। तीर्थकर अकबर ने इससे पहले तीर्थकर समाप्त कर दिया था। इसी प्रकार युद्ध बंदियों को बलपूर्वक मुस्लिम बनाने के चलन को समाप्त कर दिया गया।
जैसलमेर और बीकानेर के राजाओं ने अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। मेवाड़ एकमात्र राज्य था जो मुगल प्रभुता स्वीकार न करने की जीत पर अड़ा था। उदयगिरी, उदयपुर और पहाड़ी क्षेत्र में, उदयपुर और पहाड़ी क्षेत्र में मेवाड़ के बड़े भाग महाराणा प्रताप के नियंत्रण में थे। पंद्रह में राणा उदय सिंह का पुत्र महाराणा प्रताप गद्दी पर बैठा। अकबर ने एक के बाद एक कई दूत मंडल भेजकर महाराणा प्रताप को इस बात पर सहमत करने की कोशिश की कि वह मुगल प्रभुता स्वीकार करे। अकबर ने उसे जो शाही पोशाक भेजी थी, उसे महाराणा प्रताप ने धारण कर लिया था। महाराणा प्रताप ने, बे, ने बेटे अमर सिंह को अकबर के प्रति व्यक्तिगत रूप से सम्मान व्यक्त करने और उसकी सेवा स्वीकार कर लेने के लिए भगवान दास के साथ दरबार में भेजा था। राणा प्रताप अकबर का यह आग्रह स्वीकार करने को तैयार नहीं था कि वह व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होकर शहंशाह के प्रति सम्मान प्रदर्शन करे। पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी के आरंभ में अकबर अजमेर पहुँचा और मान सिंह को पाँच हज़ार की एक सेना लेकर राणा प्रताप पर हमला करने का दायित्व सौंपा। राणा की तत्कालीन राजधानी कुंभलगढ़ तक जाने वाले रास्ते पर पड़ने वाले तंग घाटी में, जो कि हल्दी घाटी के नाम से जानी जाती है, दोनों में युद्ध हुआ। मुगलों ने डूंगरपुर, बांसवाड़ा, सिरोही राज्य में अधिक विनाश किया। अकबर ने इन राज्य को जीतकर इनके साथ अलग से संधि की, जिससे राणा प्रताप और भी अकेला पड़ गया। मुगलों ने कुंभलगढ़ और उदयपुर दोनों पर अधिकार कर लिया। पंद्रह में अकबर ने उत्तर पश्चिम की भयानक परिस्थितियों पर निगरानी रखने के लिए पंजाब में डेरा डाला। अगले बारह वर्षों तक वह वहीं रहा और राणा प्रताप के खिलाफ कोई मुगल सेना नहीं भेजी। राणा प्रताप ने अपने अनेक प्रदेशों पर पुनः अधिकार कर लिया, जिसमें कुंभलगढ़ और चित्तौड़ के आसपास के क्षेत्र थे। इस काल में राणा प्रताप ने आधुनिक डूंगरपुर के निकट चावंड में एक नई राजधानी बनाई। पंद्रह सौ संतानवे ईस्वी में इक्यावन वर्ष की आयु में राणा प्रताप की मृत्यु हो गई। अकबर की राजपूत नीति मुगल साम्राज्य और राजपूत दोनों के लिए लाभदायक हुई। राजपूतों से मित्रता के फलस्वरूप मुगल साम्राज्य को भारत के सबसे दुर्धर्ष योद्धाओं की सेवा प्राप्त हुई। साम्राज्य को सुदृढ़ बनाने और उसका विस्तार करने में राजपूतों की निष्ठा का योगदान था। एकीकरण की ओर अकबर।
अकबर ने जो प्रारंभिक सुधार किए, उनमें से एक यह था कि उसने मुस्लिम राज्य में गैर मुसलमानों पर लगाए जाने वाले जजिया नामक व्यक्तिगत कर को समाप्त किया। अकबर ने प्रयाग, बनारस जैसे पवित्र स्थल पर जाने वाले लोगों पर लगाया जाने वाला तीर्थ कर समाप्त किया। इसके अतिरिक्त अकबर ने सुयोग्य हिंदुओं को सरदारों के वर्ग में स्थान देकर साम्राज्य के उदार सिद्धांत को मजबूत किया। आरंभ से ही अकबर की धर्म और दर्शन में रुचि थी। पंद्रह सौ पचहत्तर में अकबर ने अपनी नई राजधानी फतेहपुर सीकरी में एक बड़ा कक्ष बनवाया, जिसको इबादत खाना यानी प्रार्थना कक्ष कहा जाता था। इबादत खाने में वह धर्म तत्व, रहस्यवादी और अपने दरबार के जाने माने विद्वान और बुद्धिजनों की गोष्ठियाँ आयोजित करता था। अकबर ने इबादत खाने के द्वार सभी के लिए खोल दिए थे। इबादत खाना न केवल ईसाई, जरथुस्ती, हिंदू, जैन के लिए बल्कि नास्तिकों के लिए भी खुला था। पंद्रह सौ उनासी से पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में पूर्व में एक विद्रोह भड़क उठा। काजियों ने कई फतवे जारी कर अकबर को काफिर, विधर्मी कहे। मौलवियों के मुकाबले अपनी स्थिति को और मजबूत करने के लिए अकबर ने एक मजहर या घोषणा जारी की। पंद्रह सौ बेरासी में अकबर ने इबादत खाने में बहसों का सिलसिला बंद कर दिया। इस तथ्य का कोई प्रमाण नहीं मिलता कि अकबर ने किसी नए धर्म की उद्घोषणा की थी। इसके लिए अबुल फजल और बदायूनी ने बदायूनी ने तौहीद ए इलाही शब्द का प्रयोग किया है, जिसका अर्थ है एकेश्वरवाद। इसके साथ दीन अर्थात धर्म शब्द 80 साल बाद जोड़ा गया। तौहीद ए इलाही वास्तव में सूफी मत जैसा एक पंथ था। अधिकांश इसके सदस्य बन गए। दीक्षा का दिन रविवार होता था। नव दीक्षित व्यक्ति अपना सिर सम्राट के चरणों में रख देता था। वह उसे प्यार से उठाकर उसे एक मंत्र देता था, जिसे सूफियों की भाषा में शास्त्र कहा जाता। इसमें अकबर का प्रिय सिद्धांत या सूत्र अल्लाह अकबर या अल्लाह महान है शामिल था। बदायूनी कहता है कि सदस्यों की निष्ठा की चार अवस्थाएँ हुआ करती थी। संपत्ति का अर्पण, जीवन का अर्पण, सम्मान का अर्पण, धर्म का अर्पण। अकबर ने अलग अलग धर्मों के बीच सुलहकुल या शांति या मेल जोल पर और तरीकों से भी दबाव देने की कोशिश की। उसने संस्कृत, अरबी, ग्रीक जैसी कृतियों का फारसी में अनुवाद करवाने के लिए एक विशाल अनुवाद विभाग स्थापित किया था।
सबसे पहले सिंहासन बत्तीसी, अथर्ववेद और बाइबिल का अनुवाद शुरू किया गया। इसके बाद महाभारत, रामायण और गीता का अनुवाद शुरू करवाया गया। पंचतंत्र और भूगोल से संबंधित कई रचनाओं का अनुवाद किया गया। शायद सबसे पहली बार कुरान का अनुवाद किया गया। अकबर ने कई सामाजिक और शैक्षिक सुधार किए। उसने सती प्रथा समाप्त की, विधवा विवाह को कानूनी समर्थन दिया, विवाह की उम्र बढ़ा करके चौदह वर्ष और लड़कों के लिए सोलह वर्ष, लड़की के लिए चौदह वर्ष और लड़कों के लिए सोलह वर्ष कर दिया गया। अकबर ने शिक्षा के पाठ्यक्रम को संशोधित किया। उसने नैतिक शिक्षा, गणित, कृषि, ज्यामिति, खगोल विज्ञान, शासन के नियम, तर्कशास्त्र और इतिहास आदि जैसे धर्मोत्तर विषय की भी शिक्षा पर बल दी। अकबर के दरबार में नौ विद्वान रहते थे, जिनको नवरत्न कहा गया। इसमें थे बीरबल, अबुल फजल, तानसेन, अब्दुल रहीम खान ए खाना, मानसिंह, राजा टोडरमल, फैजी, हकीम हुमाम, मुल्ला दो प्याजा। बीरबल, अबुल फजल, तानसेन, अब्दुल रहीम खान ए खाना, मानसिंह, राजा टोडरमल, फैजी, हकीम हुमाम, मुल्ला दो प्याजा। बीरबल बीरबल जो था वो नवरत्नों में सबसे बुद्धिमान माना जाता था और ये एक ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ था और इनके बचपन का नाम, बीरबल के बचपन का नाम महेश दास था। तानसेन, मिर्जा तानसेन जो थे वो ग्वालियर से थे और संगीत में निपुण थे। अकबर ने तानसेन को कंठाभर कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दी थी। कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दी थी। राजा टोडरमल ये अवध जिला के सीतापुर से संबंधित थे और इनका मुख्य योगदान भूमि सुधार में था। फैजी फैजी अबू फजल के बड़े भाई थे। महाभारत और भगवत गीता का फारसी अनुवाद इन्होंने किया। हकीम हुकाम ये अकबर के विश्वास मात्र मित्र थे। मुल्ला दो प्याजा ये नवरत्नों में शामिल थे और खाने में दो प्याजा व्यंजन इनको ज़्यादा प्रसिद्ध था।